मेरा आनन्न है मैं जोत्पुर्च से आया हूँ मेरा सवाल यह है कि आपने कल कलकी अवतार के बारे में बताया था उसमें बताया था कि मौमद पेगंबर सा कलकी अवतार से बिलकुल मिलते जुलते हैं तो कलकी अवतार विष्णु बगवान का ही एक अवतार है उसके हिसाब से हम लोग जो विष्णु बगवान को मानते हैं आप लोग भी विष्णु बगवान के एक अवतार को ही मानते हैं उस हिसाब से आप सभी बगवान विष्णु को ही अल्ला मानते हैं जो आप खुदा क कहते हैं कल की आउतार मुहम्मद स.A.W. है और आउतार विश्णू की दूसरी चकल है तो आप विश्णू में मानते हैं वाईसा आप मेरी पूरी तक्रीर है मुहम्मद स.A.W. का जिकर हिंदू मजभी किताबों में पूरी तक्रीर में आप सुनेंगे उसमें मैं साफ तोर से आउतार के मानी क्या है, आउतार जो कहते है भगवान की मूर्ती, ये आम हिंदु कहते है, आउतार सांस्कृत वर्ड है जो आता है अव और तरह से, अव तु डिसेंड तरह मतलब डाउन, नीचे आना, उसका मतलब है कि खुदा ने पैगंबर भेजा है, आउतार का सही तरज ये पैगंबर ये मतलब ने कि भगवान की मूर्ती या भगवान की शकल, आउतार के सही मानी संस्कृत में है पैगंबर, तो हम कहते हैं वो अल्ला का पैगंबर है, और अल्ला का आखरी पैगंबर, कल्की आउतार जो जिकर है आपके किताबों में, कल्की पुराना में, वो पेगमबर आ सकते हैं आ सकते ने भोषते आ चुके एक लागच मैज़ना है इसके बाद कोई पेगमबर नहीं गहाएंगा आपके किताब में लिखा है कमें सुर्या दाब चूरा नमबर 33 आएत नमर 40 में क्या मुहम्मद सुलाओं सुलाओं आखिरी पेकंबर है इसके बाद कोई पेकंबर ने आएंगा इसके पहले बोट आ चुके है आप मानते हैं मुहम्मद सुलाओं सुलाओं आखिरी पेकंबर है हाँ आप मानते हैं आप मानते हैं आप मानते हैं बुद्परस्ती गलत है मुर् आप बंबे में टाइम बहुत कम है, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ आप मानते हैं कि मूर्ति पुजा में? अर आप कंटि को छोड़ो हम बंबे शेर में आप मूर्ति पुजा को मानते हैं? जिदने भी मुसल्मान है अगर उनके किसी के घर में जाके देखो ना उनके अगर फादर चल गए है तो उनकी फोटो लगाते हैं तो वो फोटो भी एक मूर्ती पूझा ही हो गई ना बाइसाब ने कहा कि कोई मर जाते हैं उनके फादर फादर की पेंटिंग लगाएं या उसकी पूझा करें या वो भी गलत है हमारे घर में नहीं है मैं तो सेकडो मुसल्मान के घर में का मैं फोटो ने देखा हूँ अगर जो मुसल्मान के घर में आपने देखे और वो फोटो की पुझा करता, वो भी गलत है? आप वह जो यए मुसल्मान मत बनो. मैं आपके पुझना चाहता हूँ. आप मानते हैं, कि मुर्ती पुझा गलत है? मैं तो सही मानता हूँ. तो आप अभी अपनी किताब पढ़ो. मैं किताब का हवाला दे चुका हूँ. सेता सेता रुपनिशद, चैप्टर नमबर चार, श्लोका नमबर उननीस, और यजुरुवएद, चैप्टर नमबर बतीस, श्लोका नमबर तीन, ना तस्ति पती में अस्ति, उस इश्वर, उस भगवान की कोई प्रतीमान ने, कोई अक्स ने, कोई फोटोग्राफ ने, कोई मुर्ती ने, कोई बुत ने, तो आप अपनी धार्मी किताब को पढ़ो, तर्जुमे के साथ, इंशाला ऐसा ही रास्ते पर आएंगे, मेरी धरकाउस्ते के अब कुरान मजीद पढ़ो, कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़ो, और इंशाला आप हिदायत पाएंगे,